Hello my students, welcome to the your YouTube channel IQ ADDA. मैं Ncert class 9 का सिविक्स का MCQ सीरीज लेकर आया हूँ। वो जो चैप्टर 1 में बनाया था, पार्ट 1, पार्ट 2, ये MCQ का पार्ट थर्ड है। क्लास 9 सिविक्स का चैप्टर 1 है जिसका नाम है Democracy In The Contemporary World। तो इसमें अब तक मैंने दो पार्ट का वीडियो मैंने बनाया है MCQ क्वेश्चंस में, जिसमें मैंने 25 क्वेश्चंस डील कर चुका हूँ। अब मैं 26 क्वेश्चंस डील करने वाला हूँ, सॉरी मतलब 26 नंबर से क्वेश्चंस डील करने वाला हूँ। जितने भी क्वेश्चंस होंगे मैं बारी-बारी बनाता जाऊँगा। मेरे इस चैनल में वॉइस का या टेक्स्ट का क्वालिटी का कोई भी प्रॉब्लम होगा या कोई भी इश्यू होगा मुझे श्योर करके कमेंट में बताइएगा, ठीक है। तो मैं आज का लेक्चर स्टार्ट करता हूँ जो कि पार्ट थर्ड है, क्लास 9 सिविक्स चैप्टर 1 के MCQs, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 26 है, how many member, member states are there in the National Monetary Fund. मतलब इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड में कितने मेंबर्स हैं। तो इसके आन-, इसका आंसर होगा ऑप्शन ए 173। 173। मैं पूरा ऑप्शन नहीं पढ़ूँगा क्योंकि टाइम का प्रॉब्लम होता है। मैं सोच रहा हूँ कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन बनाने को डील कर लूँ। Okay, now next question, question 27, name of the leader in Myanmar put under house arrest is. मतलब म्यांमार में कौन सा ऐसा लीडर हो जिसको अरेस्ट किया गया था, ठीक है। तो उसका नाम है आउंग सैन सू की। ये ऑप्शन आपका सी जाएगा, ऑप्शन सी, ये ऑप्शन सी जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 28, how many members countries are there in Security Council of UN. मतलब सिक्योरिटी काउंसिल में जो यूएन के सिक्योरिटी काउंसिल है उसमें कितने मेंबर्स हैं। देखिए टोटल मेंबर 15 है, जो कि ऑप्शन आपका सी जा रहा है, ऑप्शन सी, ठीक है। लेकिन इसमें एक चीज बात याद रखिएगा, परमानेंट मेंबर 5 है और नॉन परमानेंट मेंबर 10 है। मैंने पहले ही बताया था ऑप्शन में यहाँ 10 भी है, ऑप्शन डी वो मत मारिएगा, क्योंकि यदि क्वेश्चन में परमानेंट पूछेगा तो 5 मारना है और यदि टोटल पूछेगा तो 15 आंसर आपको चूज करना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 29, मैं इसे थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ। ओके, now which country among the following was the only country by 90s where every citizen had voting right? मतलब उन्नीस सौ उन्नीसवीं शताब्दी तक कौन सा ऐसा देश है जिसमें हर किसी को, हर सिटीजन्स को वोट करने का अधिकार था? तो वो देश था न्यूजीलैंड, जो कि ये आपका ऑप्शन दो में है, न्यूजीलैंड। ओके, नाउ अगला क्वेश्चन है question number thirteen, what is the total number of members in UN General Assembly? ये रिपीट क्वेश्चन आई थिंक मैंने पहले भी करा चुका था, लेकिन फिर भी कोई बात नहीं, क्वेश्चन सही है, ठीक है, ये बहाने आप, आप लोगों का रिवीजन में हो जाएगा। तो ये आएगा ऑप्शन सी 193, टोटल मेंबर है इसके 193, option C UN General Assembly में, ठीक है। ये एक तरह का ये पार्लियामेंट की तरह रोल निभाता है ये, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 31, which one of the following does not lead the spread of democracy? मतलब कौन सा ऐसा ऑप्शन है इसमें जो डेमोक्रेसी को फॉलो नहीं करता है, ठीक है। तो ये ऑप्शन आएगा जाएगा आपका option B, invasion by foreign countries. Okay, invasion by foreign countries. ये सारे चैप्टर्स आपने पढ़ा होगा तो आपको अच्छी तरह से पता होगा, ठीक है। मैं अभी एक्सप्लेन पूरा नहीं कर पा रहा हूँ क्योंकि मैं अभी न्यू बना रहा हूँ वीडियोस, तो मेरे पास वैसे साधन नहीं है कि मैं टाइम ज़्यादा देख कर मैं छोटे छोटे चीज़ को भी समझा सकूँ। धीरे धीरे मैं सब करता जाऊँगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty two, why was International Monetary Fund establish? मतलब इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड क्यों स्टैब्लिश किया गया, क्यों इसका जरूरत पड़ा था इंटरनेशनल लेवल पर? तो इसका ऑप्शन आएगा ऑप्शन बी, ये ऑप्शन बी इसका आंसर है option B, lends money to government of member nations when in need. मतलब इसका गठन इसलिए किया गया था यदि किसी कंट्री या किसी नेशन को किसी भी तरह का पैसे की जरूरत पड़ेगी, एक तरह से वो लोन के रूप में इससे वो ले सकती है, इसलिए इसका जरूरत पड़ा था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty three, which country suppose supported and control the autocratic government in Poland? मतलब कौन सा ऐसा कंट्री है जो ऑटोक्रेट ऑटोक्रेटिक मतलब तानाशाही गवर्नमेंट को पोलैंड में लेकर आया था और कंट्रोल कर रहा था? ऑप्शन आपका जाएगा सी, जो कि है रशिया, ऑप्शन सी रशिया, ठीक है। ऐसे पोलैंड भी कॉलोनी था एक टाइम, ठीक है, वो भी उस कॉलोनी से हट के रशिया के अंडर चला गया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty four, Which one of the following countries was the first to give universal adult suffrage? मतलब कौन सा ऐसा निम्न में से कौन सा ऐसा देश है जो सभी लोगों को वोट देने का अधिकार दिया था? आई थिंक ये भी रिपीटेड क्वेश्चन है। ये question, yes, question number 29। Okay, now तो कौन सा ऐसा देश है जिन्होंने हर एक मेंबर को वोट देने का अधिकार दिया था? तो ये ऑप्शन आए आपका जाएगा option A, New Zealand. New Zealand ऐसी पहली कंट्री थी 19वीं शताब्दी तक जिसने अपने देश के हर एक सिटीजन्स को वोट देने का अधिकार दिया था। Okay, now next question is 35। In Myanmar Aung San Suu Kyi led, मतलब म्यांमार में जो ये थे ऑंग सैन सू की, वो कौन से पार्टी को लीड करते थे? क्वेश्चन का मतलब ये हुआ। तो इसका आंसर है option D, option D the National League for Democracy. ये आपका जाएगा the National League for Democracy, ये पार्टी को वो लीड करते थे। आज इतना ही क्वेश्चंस हैं, कोई 10 क्वेश्चंस आज थे। बाकी जरूरत लगेगा मैं और भी इस चैप्टर से रिलेटेड और भी MCQs लेकर आऊंगा। फिलहाल के लिए थैंक यू वेरी मच। मेरे इस चैनल को स्पेशली आप लोगों के लिए चैनल बनाया गया है, आप लोगों को पढ़ाने के लिए बनाया गया इस लॉकडाउन के अंतर्गत। मैं इसे और आगे लेके जाना चाहता हूँ। <coughs> साथ ही साथ मैं ये बताना चाहता हूँ, मैं क्लास 1 से 10 तक का NCERT के हर सब्जेक्ट को मैं डील करूँगा। धीरे धीरे step to step time to time मैं वीडियोस बनाता जाऊंगा। ठीक है, मेरे इस वीडियोस को पसंद आए तो लाइक कमेंट शेयर जरूर करें। ना पसंद आए तो मुझे कमेंट करके जरूर बताएं कि क्या उसमें कमी है ताकि मैं उसे सुधार सकूं। ठीक है, मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि मैं कोई भी वीडियोस बनाऊं आपको पास, आप लोगों के पास नोटिफिकेशन पहुंच जाए। Thank you, thank you very much. फिर से मुलाकात होगी आपसे। Thank you.